हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 स्टडी पर। देखिए, आज का हमारा टॉपिक है ट्रांसपोर्टेशन का। इससे पहले मैंने बायोलॉजी में दो चैप्टर करा दिया है, जिसमें लाइफ प्रोसेस आपका है और एक रिस्पायरेशन है। ये दोनों चैप्टर मैंने कंप्लीट करा रखा है, आप उसे प्लेलिस्ट लिस्ट में देख सकते हैं। ओके, आज का जो हमारा टॉपिक है ट्रांसपोर्टेशन का है और उसी का मैंने चार्ट यहाँ पर आप लोगों के सामने रखा है ताकि कोई भी एक भी पॉइंट मिस ना हो, इसीलिए मैंने चार्ट आप लोगों के सामने बना करके रख दिया है और इसी को हम लोग अच्छे तरीके से डिस्क्राइब करेंगे। ठीक है, यहाँ पर मैंने ब्लड का बहुत कम ही लिखा है, लेकिन हम टोटली चीज़ यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन यदि आप फर्स्ट टाइम चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम जब भी वीडियो अपलोड करेंगे तो रेगुलर अपडेट आपको मिलता रहेगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहला पॉइंट है हमारा परिवहन का। ठीक है, परिवहन आखिर होता क्या है, परिवहन कहते किसको हैं, ठीक है, परिवहन का ज़रूरत क्यों पड़ता है। तो देखिए, सबसे पहली बात बात करें परिवहन का, तो परिवहन क्या होता है, किसी भी पदार्थ का एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना। ठीक है, जैसे हमारे शरीर में क्या होता है, जब हम लोग भोजन ग्रहण करते हैं मुख गुहा के माध्यम से, या कह लें जब मुख गुहा में भोजन रखते हैं, चबाते हैं उसको, और चबाने के बाद जब हम निगलते हैं तो वह क्या होता है, हमारे शरीर के अन्य सभी जो पाचक ग्रंथियाँ या पाचन ग्रंथियाँ या आहार नाल कहें, आहार नाल में जाता है। जैसे मुख गुहा में रखा, चबाया, निगला, निगलने के बाद वह ग्रसनी, ग्रास नली, आमाशय और फिर छोटी आंत तक जाता है, जहाँ पर पाचन की क्रिया कंप्लीट होती है। उसके बाद जो अपचा भोजन होता है वह रेक्टम में संचित हो जाता है, और जो पचा हुआ भोजन होता है वह क्या होता है, उसका स्वांगीकरण होता है और वह ब्लड के साथ मिक्स होता है। फिर वह ब्लड के माध्यम से सर्कुलेट होकर के शरीर के सभी कोशिकाओं तक जाता है। अब कोशिका तक जाएगा तो वहाँ पर सेकंड चैप्टर में मैंने बताया था रिस्पायरेशन। जब, जब भोजन का पाचन कंप्लीट हो जाता है तो उसका स्वांगीकरण होता है और वह मिलता है ब्लड के साथ। ब्लड क्या करता है, शरीर के सभी भागों में सर्कुलेट होता है और सभी कोशिकाओं तक जाता है। ठीक है, जहाँ क्या होता है, कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में जाने के बाद उसका ऑक्सीडेशन होता है भोजन अणुओं का, उसके बाद हमें एनर्जी मिलती है। तो देखिए, भोजन के ग्रहण करने के बाद उसका सभी पार्ट तक जाना, ठीक है, और उसके बाद जो वेस्ट पार्टिकल बनते हैं उसका शरीर से बाहर निष्कासित होना, इसी को हम लोग सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं, परिवहन कहते हैं। ओके, उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया होगा। परिभाषा कैसे लिखेंगे इसका, तो देखिए, उपयोगी पदार्थों का, उपयोगी पदार्थों का शरीर के प्रत्येक कोशिकाओं तक जाना तथा अनुपयोगी पदार्थों का शरीर से बाहर निष्कासन ही क्या कहलाएगा? परिवहन कहलाएगा। ओके, तो ये पॉइंट आपका कंप्लीट हो गया होगा। दूसरा पॉइंट है हमारा परिवहन तंत्र। अब देखिए, जो भी पदार्थ होता है उसका सर्कुलेट या कह लें कि एक जगह से दूसरे जगह तक जाने के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता पड़ती है। अब वह पदार्थ जिस भी माध्यम से जाएगा उस माध्यम को हम लोग क्या कहेंगे? परिवहन तंत्र कहेंगे। ओके, याद रहेगा, यानी कि जितने भी उच्च श्रेणी के जंतु होते हैं उनमें खाद्य पदार्थों के परिवहन के लिए एक तंत्र पाया जाता है और इसी तंत्र को किस नाम से जानते हैं? परिवहन तंत्र के नाम से जानते हैं। जैसे हमारे शरीर में बहुत सारे ऐसे अंग हैं या सेल्स हैं जो क्या करता है, ट्रांसपोर्ट में मदद करता है। ओके, चलिए अब देखते हैं हम लोग अगला पॉइंट कि एक कोशिकीय पौधों में जो होता है वह परिवहन कैसे होता है। तो जनरली एक कोशिकीय पौधे जो होते हैं वह निम्न श्रेणी के पौधे होते हैं। ठीक है, निम्न श्रेणी के पौधे या फिर जंतु ही हम ले लें, पौधे और जंतु दोनों में सेम होता है। ठीक है, तो निम्न श्रेणी के जो पौधे होते हैं उनके शरीर का आकार काफ़ी छोटा होता है, इसीलिए उनमें ऊर्जा की ज़रूरत कम पड़ती है। चूँकि ऊर्जा की ज़रूरत कम पड़ती है इसीलिए उनमें परिवहन के लिए कोई भी विकसित परिवहन तंत्र नहीं पाया जाता है। तो उनमें परिवहन होता कैसे है? तो उनमें जो परिवहन होता है, जो एक कोशिकीय जो जंतु कह लें या पौधे कह लें, दोनों में क्या होता है, एक क्रिया पाई जाती है और उस क्रिया का नाम है विसरण। इस विसरण क्रिया के माध्यम से ही क्या होता है, जो भी खाद्य पदार्थ उनको लेना होता है वह क्या करते हैं, अपने शरीर के सतह के द्वारा अवशोषित कर लेते हैं। ठीक है, इसको लैंग्वेज में कैसे लिखेंगे, एक कोशिकीय पौधे या जंतुओं में ऊर्जा की आवश्यकता कम पड़ती है, इसीलिए उनमें जो परिवहन होता है, खाद्य पदार्थों का जो परिवहन होता है वह शरीर के सतह के द्वारा विसरण क्रिया से कंप्लीट होता है। ओके, तो दोनों पॉइंट समझ में आ गया होगा। अब बहुकोशिकीय पौधों की बात कर लें, बहुकोशिकीय पौधों में किस तरीके से परिवहन होता है। चूँकि जो बहुकोशिकीय पौधे होते हैं उनका शरीर का आकार काफ़ी बड़ा होता है। अब जब शरीर का आकार बड़ा है तो उसको ऊर्जा भी उतना ही मात्रा में चाहिए ताकि वह सर्वाइव कर पाए। तो उनके शरीर में क्या होता है कि परिवहन के लिए एक खास तंत्र काम करता है, जिसको मैंने पहले ही बता दिया, परिवहन तंत्र। तो पौधे में जनरली पौधे जो बहुकोशिकीय पौधे होते हैं उनमें परिवहन के लिए कुछ सेल्स या टिश्यूज पाए जाते हैं। तो जनरली पौधों में दो प्रकार के उत्तक पाए जाते हैं जो विभिन्न प्रकार के वाटर, मिनरल्स या फिर फूड पार्टिकल का क्या करता है, transportation कराता है। ओके, तो वो दो कौन-कौन से हैं, तो एक तो आता है आपका जाइलम, ठीक है, दूसरा क्या आता है आपका फ्लोएम। ठीक है, क्या आता है, एक तो आ जाएगा आपका जाइलम और दूसरा क्या आ जाएगा, फ्लोएम। तो ये दो जो है पौधे में, यही दोनों क्या करता है, डिफरेंट टाइप के जो सब्सटेंस होते हैं उनके ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है। ओके, तो अब हम लोग जान लेते हैं कि जाइलम के द्वारा कैसे परिवहन होता है, फ्लोएम के द्वारा कैसे परिवहन होता है। उससे पहले एक चीज़ और है, जाइलम जो है वह चार तत्व से मिलकर के बना हुआ है। ठीक है, जाइलम कितने, चार तत्व से मिलकर के बना हुआ है। आप लोगों को नाइन्थ क्लास में डिटेल में बताया गया होगा। यदि आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम नाइन्थ का सेशन भी जल्द स्टार्ट कर देंगे इस चैनल पर। ओके, तो चलिए, जाइलम जो है वह चार तत्वों से बना है। कौन-कौन से हैं, तो देखिए, एक तो हो जाएगा ट्रैकिड्स, ओके, सेकंड हो जाएगा जाइलम नलिका, नंबर थर्ड क्या हो जाएगा जाइलम तंतु, एंड नंबर फोर्थ क्या हो जाएगा जाइलम मृदुत्तक। तो ये चार प्रकार के तंतु से मिलकर के बना है आपका जाइलम। कौन-कौन सा, रिपीट कर लीजिए। एक तो ट्रैकिड्स है, दूसरा जाइलम नलिका है, तीसरा जाइलम तंतु है और चौथा क्या है, जाइलम मृदुत्तक है। आप लोगों ने अक्सर देखा होगा जब कभी किसी पौधे को अगर काटा होगा, किसी भी पेड़ का अगर कोई टहनी काटा होगा पुराना, तो आपने गौर किया होगा कि जैसे मान लीजिए कि ये आपका एक पौधा है, सपोज कीजिए कि ये आपका क्या है, एक पौधा है, ठीक है। इसी का मैंने एक टहनी, जैसे कि इस तरीके से होता है बहुत सारा टहनी इसमें, ठीक है, तो एक टहनी इसका मैंने यहाँ पर काट लिया। अब काट लेने के बाद इसका काट कुछ इस तरीके से हमें नज़र आता है, ठीक है। तो ये जो नज़र आता है, और आपने देखा होगा इस काट में मिडिल पीस में ये जो बीच वाला एरिया होता है इसमें कुछ डार्क पार्ट होते हैं। गौर किया होगा, थोड़ा सा गहरा सा पार्ट होता है जो कि पूरे में होता है, यानी कि जितनी लंबाई इसकी होगी उतनी लंबाई इस डार्क वाले एरिया का होगा। ओके, तो ये जो डार्क वाला एरिया है यही आपका जाइलम होता है, ठीक है। ये जो डार्क वाला एरिया है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, जाइलम बोलते हैं, तो याद रहेगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि जाइलम जो है वह काम कैसे करता है। उससे पहले एक चीज़ और जान लीजिए कि ट्रैकिड्स, जाइलम नलिका और जाइलम तंतु, ये जो तीन है ये तीनों मृत सेल होते हैं, यानी ये जो इनमें जो सेल पाया जाता है वह क्या होते हैं, डेड सेल होते हैं। एकमात्र जाइलम का जाइलम मृदुत्तक ही है जो कि जीवित होता है। तो एग्जाम में कभी कभार ऐसे भी पूछ देता है कि जाइलम की कौन सा तंतु जो है, जाइलम का कौन सी कोशिका जो है वह जीवित होती है। तो याद रखिएगा जीवित एकमात्र होता है जाइलम मृदुत्तक, लेकिन ट्रैकेड्स, जाइलम नलिका और जाइलम तंतु ये तीनों क्या होते हैं, मृत होते हैं। ओके, समझ में आ गया। अब जाइलम के द्वारा अगर हम transportation की बात करें तो जाइलम जो है वह मेनली किसका? जल का परिवहन कराता है। मैंने यहाँ पर लिख रखा है, एग्जाम में बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है यह कि जाइलम के द्वारा किसका परिवहन कराया जाता है या फिर पौधों में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है। ठीक है, तो याद रखिएगा जाइलम के द्वारा जो परिवहन होता है वह जनरली जल या कह लें जितने भी लिक्विड होते हैं, ठीक है ना, लिक्विड जैसे कि मिनरल्स हो गए, उन सभी के ट्रांसपोर्टेशन में आपका हेल्प कौन करेगा? तो जाइलम करता है हेल्प। ओके, क्या करता है? जल का परिवहन। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, एग्जामिनेशन में बहुत बार पूछा गया, मैट्रिक के एग्जामिनेशन में भी और अदर कई कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में भी ये क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। ओके, चलिए अब बात कर लेते हैं कि जाइलम के द्वारा जो परिवहन होता है वह किस डायरेक्शन में होता है। तो देखिए, जब पौधा फोटोसिंथेसिस करता है, आप लोगों ने जब फर्स्ट चैप्टर पढ़ा होगा, यदि नहीं पढ़ा है तो उसे देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में मैंने उसको डाल दिया है। सभी च-, जो आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बायो है, इन सभी का मैंने अलग-अलग प्लेलिस्ट बना रखा है, उसमें आप देख सकते हैं। क्या होता है कि जब फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है तो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया के लिए मैंने बताया था कि चार कच्चे सामग्री की ज़रूरत होती है, जिनमें एक आपका जल था। ठीक है, जल था। अब पौधे को जल मिलेगा तो कहाँ से मिलेगा? आसमान से तो नहीं ही वह अवशोषित कर सकता है, वायुमंडल से तो नहीं अवशोषित कर सकता है जलवाष्प को। लेकिन वो क्या करता है, पौधा का जो, अ, मूल रोम होता है, ये इसमें बहुत सारे, देखिए एक मेन रूट होता है, ठीक है, एक क्या होता है, मेन रूट होता है, और एक क्या होता है, टर्शियरी रूट होता है। तो ये जो है आपका मूल रोम, ये काफ़ी पतला होता है, एकदम पतला होता है, जो क्या करता है, मिट्टी के कणों के बीच दबे होते हैं। अब मिट्टी के कणों के बीच जितने भी मिनरल्स होंगे, जितने भी वाटर्स होंगे, सॉरी वाटर होंगे, उसको क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा, अवशोषित करेगा। कौन? तो मूल रोम उसको अवशोषित करेगा। तो ये अवशोषित करने की प्रक्रिया क्या है, तो ये अवशोषित किस प्रक्रिया के द्वारा करते हैं, तो याद रखिएगा इस प्रक्रिया को बोलते हैं परासरण। परासरण यानी एग्जाम में पूछ लेता है कि पौधे में जल एवं घुलित खनिज लवणों का अवशोषण किस क्रिया द्वारा होता है, तो याद रखिएगा कौन सी क्रिया हो जाएगा, परासरण। अच्छा एक चीज़ बताइए, मैं यहाँ पर विसरण, यहाँ पर परासरण, समझ में आ रहा है क्या? चलिए इसको देख लेते हैं एक बार। विसरण क्या होता है? देखिए, किसी भी पदार्थ का उच्च सांद्रता वाले क्षेत्र से निम्न सांद्रता वाले क्षेत्र की ओर गति करना क्या कहलाता है, विसरण कहलाता है। ओके, क्या कहलाता है? किसी भी पदार्थ का उच्च सांद्रता वाले क्षेत्र से निम्न सांद्रता वाले क्षेत्र की ओर गति करना क्या कहलाता है, विसरण कहलाता है। जस्ट लाइक एज एग्जाम्पल देख लीजिए, जब कभी आप मॉर्निंग वॉक करते होंगे तो सुबह में चना या फिर किशमिश वगैरह तो खाते ही होंगे। तो रात में हम लोग क्या करते हैं, चना को या फिर किशमिश को पानी में भिगो करके छोड़ देते हैं और जब सुबह उठते हैं तो देखते हैं कि वह जो चना या फिर किशमिश होता है उसका दाना जो होता है वह फूला हुआ नज़र आता है। ये क्यों फूला हुआ नज़र आता है? इसलिए फूला हुआ नज़र आता है क्योंकि मिश्री, सॉरी किसका बात कर रहे थे, किशमिश और आपका जो चना होता है, इसमें जो सूखा चना या सूखा किशमिश होता है इसमें जल की मात्रा की कमी होती है और जब इसको हम जल में डालते हैं तो क्या करता है, यह बाहरी भाग से जल को एब्जॉर्ब कर लेता है, यानी कि उच्च सांद्रता वाले क्षेत्र से जिसमें कमी होता है उसमें वाटर क्या हो जाता है, चला जाता है, जिसके कारण वो क्या होता है, फूल जाता है। तो समझ में आ गया वहाँ पर फूलने का क्या कारण है, बाहर से वाटर का उसके अंदर आके मिल जाना। तो जहाँ पर उच्च सिरा होता है वहाँ से निम्न सिरे की ओर अगर कोई भी पदार्थ, जरूरी कि वाटर ही, कोई भी पदार्थ अगर गति कर रहा हो तो इसको हम क्या कहेंगे, विसरण कहेंगे। लेकिन जब यही विसरण की क्रिया किसी छन्ना पात्र के माध्यम से होगा, किसी अर्धपारगम्य झिल्ली से होगा या किसी सेमी परमेएबल मेम्ब्रेन से होगा, तब हम उसे क्या कहेंगे, परासरण कहेंगे। चूँकि जो जड़ होता है तो जड़ का जो मूल रोम होता है उसके मूल रोम के ऊपर जो पार्ट होता है वह क्या होता है, अर्धपारगम्य होता है। क्योंकि जब सेल पढ़ा होगा आप लोगों ने फर्स्ट चैप्टर नाइन्थ क्लास में तो पढ़ा होगा पौधे के जो कोशिका होता है उसके बाहरी आवरण को क्या बोलते हैं, कोशिका भित्ति। और यह क्या होता है, सेमी परमेएबल होता है। और सेमी परमेएबल है इसका मतलब है कौन सी क्रिया के द्वारा होगा, परासरण क्रिया के द्वारा होगा। ओके, दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं परासरण और विसरण से। एक कि पौधे में मूल रोम के द्वारा जल और घुलित खनिज लवणों का अवशोषण किस क्रिया द्वारा होता है, परासरण। ओके, और वायुमंडलीय गैसों का अवशोषण किस क्रिया द्वारा होता है, विसरण। ठीक है, तो देखिए एच टू ओ की ज़रूरत होती है फोटोसिंथेसिस के लिए, तो जो जल है वह मूल रोम के माध्यम से कहाँ जाएगा, ऊपर की ओर जाएगा, ऊपर के डायरेक्शन में जहाँ पत्ती होगा वहाँ तक जाएगा, लेकिन ये फिर से रिटर्न होकर के नीचे की ओर वाटर नहीं आता है। वाटर तो फिर जो एक्स्ट्रा जल बचता है वो कैसे जाएगा, तो जो पत्ती होता है उसके रंध्र के माध्यम से क्या हो जाएगा, बाहर की ओर निष्कासित कर दिए जाएंगे। ठीक है, समझ में आ गया होगा। तो जाइलम के द्वारा सिर्फ और सिर्फ कितने दिशा में, एक ही डायरेक्शन में परिवहन होता है, तो वो डायरेक्शन क्या है, नीचे से ऊपर की ओर। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अब बात कर लेते हैं फ्लोएम का। फ्लोएम क्या है, फ्लोएम भी एक प्रकार का आ, क्या है, परिवहन करने वाला पौधे में उत्तक है जो जनरली भोजन के परिवहन में सहायक होता है। जाइलम जल और फ्लोएम भोजन कह लें या खाद्य पदार्थ कह लें, उसके परिवहन में सहायक होता है। जिस तरीके से जाइलम चार प्रकार के तत्व से बना था, उसी तरीके से फ्लोएम भी चार प्रकार के तत्व से बना होगा, जिसमें आप लोग देख रहे हैं एक है चालनी नलिका, दूसरा है सखी कोशिका, तीसरा है फ्लोएम मृद उत्तक और चौथा है फ्लोएम तंतु। और एक चीज़ इसमें ट्रैकिड्स, जाइलम नलिका और जाइलम तंतु मरा हुआ था, एकमात्र यह जीवित था, लेकिन इसमें चारों जो तंतु हैं वह चारों के चारों जीवित होंगे। ठीक है, याद रहेगा। तो डिफरेंसेस एग्जाम में पूछे जाते हैं तो याद रखिएगा, जाइलम का अधिकांश जो तंतु होता है वह मृत होता है, लेकिन फ्लोएम का सभी तंतु जीवित होता है।
जाइलम के द्वारा जल का परिवहन, लेकिन इसके द्वारा खाद्य पदार्थ का परिवहन होता है। अब देखिए यहाँ जो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया हुई पौधे में, तो यहाँ पर जो ग्लूकोज का संश्लेषण होगा, तो ग्लूकोज का जो ट्रांसमिशन होगा, देखिए ग्लूकोज का ट्रांसमिशन ग्लूकोज के फॉर्मेट में नहीं होता है, वो चेंज हो जाता है, सुक्रोज के फॉर्मेट में होता है। तो सुक्रोज हो जाएगा तो सुक्रोज एनर्जी देता है पौधे को, तो एनर्जी तो सभी पार्ट में चाहिए ना, ऐसा तो नहीं कि यहाँ पर अगर एनर्जी मिल गया तो पौधा सर्वाइव कर लेगा, या जड़ में एनर्जी मिल गया तो सर्वाइव कर लेगा। उसको चाहिए सभी पार्ट में इक्वल चाहिए सब्सटेंस, ताकि एनर्जी को प्रोडक्शन कर पाए वो। तो क्या होता है इसके द्वारा सभी दिशाओं में क्या होता है, <clears throat> जो भी खाद्य पदार्थ होते हैं उसका ट्रांसमिशन होता है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर लिखा है क्या <clears throat> कि फ्लोएम के द्वारा सभी दिशाओं में परिवहन होता है। तो उम्मीद करते हैं कि आपका ये सारा पॉइंट कंप्लीट हो गया होगा। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, पौधा में खनिज लवणों का जो अवशोषण होता है, कहाँ से, नीचे से, वह किस रूप में होता है, तो याद रखिएगा आयन के रूप में होता है। ये एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। चलिए एक बार रिकॉल कर लेते हैं, ठीक है। परिवहन क्या है, किसी भी पदार्थ का, है ना, उपयोगी पदार्थ का हमारे शरीर के विभिन्न कोशिकाओं तक जाना तथा अनुपयोगी पदार्थों का शरीर से बाहर निष्कासन परिवहन कहलाता है। ओके, उसके बाद परिवहन तंत्र क्या है, तो हमारे शरीर में परिवहन के लिए विकसित तंत्र को ही क्या कहते हैं, परिवहन तंत्र कहते हैं। एक कोशिकीय paudho me parivahan जो होता है वह शरीर के सतह के द्वारा विसरण क्रिया से होता है। बहुकोशिकीय पौधों में परिवहन के लिए दो उत्तक पाए जाते हैं, एक जाइलम और फ्लोएम, और दोनों को सम्मिलित रूप से क्या बोलते हैं, दोनों को सम्मिलित रूप से बोलते हैं संवहन बंडल। ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। क्या बोलते हैं दोनों को सम्मिलित रूप से, संवहन बंडल कहते हैं। यानी जाइलम और फ्लोएम को सम्मिलित रूप से क्या बोलते हैं, संवहन बंडल बोलते हैं। जाइलम भी चार प्रकार के तत्व से बना, फ्लोएम भी चार प्रकार के तत्व से बना। ओके, जाइलम का अधिकांश कोशिका मृत होता है, लेकिन इसका सभी कोशिका जीवित होता है। जाइलम जल और घुलित खनिज लवण का परिवहन कराता है, फ्लोएम सिर्फ खाद्य पदार्थ का परिवहन कराता है। और जाइलम में परिवहन जो होता है वह एक ही डायरेक्शन में होता है, ठीक है, और इसके द्वारा जो परिवहन होता है सभी डायरेक्शन में होता है, ऊपर नीचे दाएं बाएं सभी डायरेक्शन में, ठीक है। और पौधे में खनिज लवण का अवशोषण किस रूप में, आयन के रूप में होता है। उम्मीद करते हैं कि ये सारा पॉइंट आप लोगों को कंप्लीट हो गया होगा। यदि आपको सेशन पसंद आ रहा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और जितने भी फ्रेंड सर्कल है आपके, जितने भी स्टडी ग्रुप है आपका, उन सभी में शेयर कर दीजिएगा, ताकि जितने भी स्टूडेंट्स अभी लॉकडाउन की वजह से नहीं पढ़ पा रहे हैं वो कम से कम इसके माध्यम से पढ़ पाएँ, नोट्स बना पाएँ, ताकि एग्जाम में आसानी हो। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं अगला टॉपिक जो हमारा है ब्लड, ठीक है।
चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं ब्लड के बारे में, रक्त के बारे में, रुधिर के बारे में, ठीक है। रुधिर क्या होता है? देखिए रुधिर जो है हमारे परिवहन तंत्र का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। चूँकि ये तो पौधे में होगा नहीं, जितने भी एनिमल किंगडम या फिर एनिमल से जितने भी एनिमल्स हैं सभी में आपका ब्लड पाया जाता है, लेकिन कुछ एक ऐसे एनिमल्स हैं जिसमें ब्लड का कुछ कंपोनेंट नहीं भी पाया जाता है, ठीक है। तो ब्लड क्या है? ब्लड एक तरल संयोजी उत्तक है। रक्त क्या है? एक तरल संयोजी उत्तक है। एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ है कि यह किस प्रकार का उत्तक है, तरल संयोजी उत्तक है। जंतु में जनरली चार प्रकार के उत्तक होते हैं, आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा। उसी में से एक उत्तक है तरल संयोजी उत्तक, जो कि ब्लड है। ओके, ब्लड किस प्रकार का उत्तक है? तरल संयोजी उत्तक है। एग्जाम में बहुत बार पूछ लेता है कि ब्लड का पीएच वैल्यू क्या होता है, तो याद रखिएगा ब्लड का जो पीएच वैल्यू होता है वह होता है 7.4। चूँकि 7.4 इसका पीएच वैल्यू है, इसका मतलब होगा कि इसका नेचर कैसा होगा। तो आप लोगों ने पढ़ा होगा केमिस्ट्री में कि सोरेनसन ने एक पीएच पैमाना दिया था जिसके माध्यम से किसी भी पदार्थ की नेचर के बारे में पता लगाया जाता था कि वह एसिडिक है या फिर बेसिक। एक बार थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। एक पैमाना दिया पीएच स्केल, जिसमें यहाँ पर शून्य, यहाँ पर फोर्टीन और बीच में क्या था सेवन। कोई भी अगर पदार्थ का पीएच वैल्यू सात से कम होता था तो वह एसिडिक हुआ करता था, ठीक है। और किसी भी पदार्थ का यदि पीएच वैल्यू सात से अधिक होता था तो वह क्या होता था, बेसिक हुआ करता था, ठीक है। तो समझ में आ गया, सात से कम मतलब अम्ल, सात से अधिक मतलब क्षार। तो ब्लड का पीएच वैल्यू 7.4, तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि वह किस नेचर का होता है। तो ब्लड जो होता है वह किस नेचर का होता है, बेसिक प्रकृति का होता है, यानी कि क्षारीय प्रकृति का होता है। ओके, एग्जाम में पीएच वैल्यू भी पूछा जाता है। अब देखिए ब्लड के कितने कंपोनेंट होते हैं, तो ब्लड के दो कंपोनेंट होते हैं, दो टाइप्स के ब्लड होते हैं, सॉरी दो टाइप्स के ब्लड होते हैं, एक प्लाज्मा और एक रक्त कोशिका। प्लाज्मा जो है यह आपका लिक्विड फॉर्म में सॉरी हाँ लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। प्लाज्मा जो है किस फॉर्म में पाया जाता है, तरल अवस्था में पाया जाता है, ठीक है। प्लाज्मा तरल अवस्था में पाया जाता है, लेकिन रक्त कोशिका जो है इसको हम ठोस कह सकते हैं या कह लें कण के रूप में पाया जाता है, ठीक है। ठोस कह लें या कण कह लें, कण के रूप में पाया जाता है। और हमारे शरीर में जितना भी ब्लड है, कितना ब्लड होता है आपको पता है, सामान्य व्यक्ति में कितना होता है, अगर पुरुष की बात करें तो पुरुष में पाँच से छः लीटर और महिलाओं में आधा लीटर कम होता है, ठीक है। तो प्लाज्मा शरीर में जितने भी ब्लड है उसका कितना प्रतिशत हिस्सा होता है, पचपन प्रतिशत हिस्सा होता है, और रक्त कोशिका पैंतालीस प्रतिशत जो शेष बचा वो, ठीक है। और क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि प्लाज्मा में कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं, तो प्लाज्मा में बेसिकली जो होते हैं वह क्या होते हैं, प्लाज्मा में बेसिकली आपका पाया जाता है जल, ठीक है, क्या जल और क्या मिलेंगे आपको? प्रोटीन। ठीक है, जल कितना प्रतिशत? तो जल होता है नब्बे प्रतिशत प्लाज्मा में, और प्रोटीन कितना? तो प्रोटीन होता है सात प्रतिशत प्लाज्मा में। ठीक है, प्लाज्मा में जल कितना? नब्बे प्रतिशत और प्रोटीन कितना? सात प्रतिशत। तो नब्बे सात संतानवे, बाकी बचा तीन प्रतिशत। तो अन्य जितने भी अकार्बनिक पदार्थ होते हैं, अन्य पदार्थ डायरेक्ट लिख लें, अन्य पदार्थ जो होते हैं वह होते हैं आपका तीन प्रतिशत। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा पूछा जाता है जल के बारे में कि प्लाज्मा में जल की प्रतिशतता कितनी होती है, तो याद रखिएगा जल की प्रतिशतता होती है नब्बे प्रतिशत। और अभी तक आप लोगों ने पढ़ा होगा क्या कि रक्त को थक्का बनाने में प्लेटलेट्स मदद करता है, लेकिन आज याद रखिएगा प्लाज्मा भी जो है, प्लाज्मा भी रक्त को थक्का बनाने में मदद करता है। उसके बाद अब हम बात करें रक्त कोशिका का, तो रक्त कोशिका जो है वह तीन प्रकार का होता है और ऐसे पूरे आयतन के हिसाब से पैंतालीस प्रतिशत भाग होता है। इसके तीन पार्ट कौन-कौन से हैं, तो देखिए मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ। इसके तीन पार्ट, एक तो हो गया आरबीसी यानी कि रेड ब्लड कार्पोसेल्स, एक होता है डब्ल्यूबीसी यानी कि white blood corpuscles, and number third क्या हो जाएगा? प्लेटलेट्स। क्या हो जाएगा? प्लेटलेट्स। ठीक है, तो तीन प्रकार के ब्लड सेल्स होते हैं हमारे बॉडी में। आरबीसी यानी कि लाल रक्त कणिका, यानी कह लें कि ये जो होगा वह रेड कलर का होगा। क्यों होगा? क्योंकि इसमें एचबी होता है यानी कि हीमोग्लोबिन होता है, याद रहेगा, रेड होता है। यह क्या कराता है, जितने भी श्वसन गैस जैसे कि ऑक्सीजन या फिर कार्बन डाइऑक्साइड इसके परिवहन में सहायक होता है, या फिर फूड पार्टिकल्स के भी परिवहन में सहायक होता है। ठीक है, इतने पॉइंट्स आप लोगों को याद रखने हैं। उसके बाद डब्ल्यूबीसी की बात कर लें तो इसका बेसिकली कलर कैसा होता है, वाइट हो जाएगा। ठीक है, क्यों वाइट होगा? क्योंकि इसमें हीमोग्लोबिन नहीं होता है। उसके बाद बात कर लें इसका काम, तो ये जो है हमारे शरीर में इम्यून सिस्टम को क्या करता है, डेवलप करता है, इम्यून सिस्टम को डेवलप करता है। ठीक है, यानी कि प्रतिरक्षा प्रणाली, रोग से लड़ने की जो क्षमता होती है उसको बनाए रखने में कौन मदद करता है, डब्ल्यूबीसी। प्लेटलेट्स की बात कर लें तो प्लेटलेट्स जो है जनरली इसका, ये इसका जो कलर होता है वो हल्का येलो कलर का होता है। ठीक है, पीला कलर का होता है हल्का। और इसका कलर का, इसका काम क्या है, तो यह क्या करता है, रक्त को जमाने में मदद करता है। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स याद रखिएगा। लाइफ स्पान याद रखिएगा, इसका एक सौ बीस दिन होता है। ठीक है, इसका कितना हो जाएगा, आ, दो से चार दिन, और इसका कितना, तीन से पाँच दिन। ठीक है, बनता कहाँ है, तो सभी बनता है आपका अस्थि मज्जा में ही। कहाँ बनेगा, अस्थि मज्जा में। ठीक है, और मरेगा कहाँ, तो मरेगा यानी कि डेड कहाँ होगा, स्प्लीन यानी कि प्लीहा में। ठीक है, तो इतने सारे पॉइंट्स बनते हैं। अब देखिए इससे रिलेटेड बहुत सारे एमसीक्यूज एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, तो चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं एक स्लाइड में, आपके स्क्रीन पर सारा क्वेश्चन प्ले होगा। ठीक है, और उसको हम लोग बारीकी से समझाते भी चलेंगे और आंसर भी करते चलेंगे। ठीक है।